जिसमें हम देख रहे हैं अपने Practical Exam से रिलेटेड मोस्ट Importent question. आज एक बहुत बेहतरीन सवाल आपके सामने लाया हूँ। ये आपके लिब्रे ऑफिस इम्प्रेस का सवाल है, जिसमें आपको तीन स्लाइड बनानी है और हर स्लाइड में क्या-क्या काम करना है ये भी सवाल ने बताया है। ये मतलब सवाल अगर कोई बच्चा ध्यान से देखता है तो कम से कम कुछ नहीं तो दस चीज़ें लिब्रे ऑफिस इम्प्रेस की तो वो समझ लेगा। और उन बच्चों को एक खास संदेश जो पहली बार लिब्रे ऑफिस इम्प्रेस मतलब जिनको मत, मतलब ही नहीं, पता ही नहीं है लिब्रे ऑफिस इम्प्रेस क्या होता है और Practical Exam उनका आ गया है, तो वो भी परेशान ना हो। एकदम शुरुआत से मैं बताऊंगा, बस एक शर्त है हमारी कि आप लेक्चर में बने रहिए, मतलब ध्यान से हमारी चीज़ों को सुनिए और क्या मैं कहना चाह रहा हूँ इसको समझने का प्रयास करिए। तो चलिए शुरुआत करते हैं अपने इस लेक्चर की, और इस लेक्चर को शुरू करने के लिए हमको खोलना पड़ेगा लिब्रे ऑफिस। तो यहाँ पर मैंने सर्च किया लिब्रे ऑफिस इम्प्रेस, ठीक है, लिब्रे ऑफिस इम्प्रेस यहाँ पर आ गया है और इस पर क्लिक करेंगे तो हमारा लिब्रे ऑफिस ओपन हो जाएगा। यहाँ पर कह रहा है कि इस तरीके की थीम आपको चाहिए, लेकिन हमें कोई भी थीम नहीं चाहिए, तो यहाँ से मैंने कर दिया क्लोज। यहाँ पर एक स्लाइड पहले से ही है, हमें कितनी टोटल स्लाइड लेनी है चलिए बताइए। यहाँ पर कहा है कि तीन स्लाइड आपके पास होनी चाहिए, तो पहले तीन स्लाइड ले लेते हैं। यहाँ पर देखिए एक ऑप्शन आपको मिल रहा है, मैं मार्क कर दे रहा हूँ। ये ऑप्शन जो आपको दिख रहा है ये नई स्लाइड लेने का ऑप्शन आपका है। इस पे जाएंगे तो लिख भी जाएगा। देखिए इस पे मैं गया तो यहाँ पर देखिए न्यू स्लाइड दिख रहा है, चाहे तो यहाँ से ले लीजिए और शॉर्टकट की दिख ही रही है, कंट्रोल प्लस एम दबाएंगे तो भी नई स्लाइड आ जाएगी। तो मैंने ले ली देखिए दूसरी स्लाइड और फिर क्लिक किया तो तीसरी स्लाइड आ गई। अब तीन स्लाइड हमारे सामने है। अब चलिए एक एक करके काम करते हैं। यहाँ पर देखिए कह रहा है पहली स्लाइड पे क्या करना है, तो कह रहा है पहली स्लाइड पे आपको टाइप करना है टेलीफोन एनालिसिस टाइटल के रूप में, और जिसका यूज़ करना है किस चीज़ का यूज़ करके करना है, वर्ड आर्ट ऑप्शन का यूज़ करके करना है। वर्ड आर्ट मतलब एक स्पेशल डिज़ाइन टाइप के कैरेक्टर हों, फॉन्ट हों, जो मतलब डिज़ाइन फॉर्म में होते हैं। अभी आप समझ जाएंगे क्या चीज़ मैं कह रहा हूँ। तो टेलीफोन एनालिसिस आपको टाइप करना है, इसको मैं कॉपी कर लेता हूँ यहीं से। अब जा रहे हैं कैसे उसको ले आएंगे, पहले इस पेज को थोड़ा सा खाली कर लेते हैं। यहाँ पर इसको मैंने कर दिया डिलीट। इस चीज़ को यहाँ पर मैं ऊपर लेके आया ताकि पेज में ज़्यादा से ज़्यादा चीज़ें हम अच्छे से एडजस्ट कर सकें। अब मैं जा रहा हूँ, यहाँ पर क्लिक किया, इंसर्ट में जाना है, ध्यान दीजिएगा ऑप्शन क्या है इंसर्ट, और यहाँ पर जाकर जब आप देखेंगे तो फॉन्ट वर्क नाम की चीज़ आपको दिखेगी। फॉन्ट वर्क नाम की चीज़ पे जैसे ही क्लिक करेंगे ये अलग-अलग तरीके की डिज़ाइन आपको दिखाएगा। कह रहा है इसमें से जो डिज़ाइन पसंद हो आप सेलेक्ट कर लीजिए, उस डिज़ाइन में हम आपकी चीज़ लिख कर दे देंगे। तो हम यहाँ से ये वाली डिज़ाइन उठाते हैं और इस पर क्लिक कर देते हैं। देखिए हमारा डिज़ाइन में आ गया। अब इस पर जब आप जाकर डबल क्लिक करेंगे तो देखिए ये लेटर लिख के आ गया। और इस चीज़ को जितना आप जिस तरीके से मिटा के जो लिखना चाहें यहाँ पर आप उस चीज़ को लिख सकते हैं। और जैसे ही लिखने के बाद, जैसे मैंने टेलीफोन एनालिसिस लिख दिया, इंटर करेंगे, देखिए टेलीफोन एनालिसिस आपका, सॉरी देख रहे होंगे टेलीफोन एनालिसिस आपका लिख उठा है। इसको थोड़ा सा मैं बड़ा कर दे रहा हूँ ताकि साफ साफ आपको चीज़ें दिखने लगे। देख रहे हैं टेलीफोन एनालिसिस जो कि इसने कहा था कि आपको क्लिप सॉरी वर्ड आर्ट के फॉर्म में लिखना है, ये हमारा आ गया है। इतनी चीज़ समझ में आई कहाँ से आया है? जब आप इंसर्ट के अंदर जाएंगे तो फॉन्ट वर्क नाम का ऑप्शन आपको यहीं पे मिल जाएगा। दूसरा पॉइंट यहाँ पर क्या है, कह रहा है कि इंसर्ट एनी अप्रोप्रिएट इमेज, कोई आपको एक अप्रोप्रिएट कोई ठीक ठाक इमेज यहाँ पर इंसर्ट कर दीजिए और उस पर एनिमेशन इफेक्ट लाइए। चलिए करते हैं। यहाँ पर हमने क्या किया, इंसर्ट किया। इंसर्ट में क्या करना है, इमेज इंसर्ट करना है। इमेज में चले गए। अब जो इमेज आपके सिस्टम में होगी दिखने लगेगी। हमारे भी पास काफ़ी इमेज है। यहाँ पर अपने चैनल का लोगो मैं इंसर्ट कराता हूँ। यहाँ पर देखिए इमेज इंसर्ट हो गई है। जैसे ही इमेज इंसर्ट होगी, इमेज पे आप क्लिक करेंगे, देखिए चारों तरफ ये बॉक्स बन के आ जाएंगे। इन बॉक्स पे जब आप जाएंगे देखिए आपको इस तीर तरीके की डिज़ाइन माउस बन जाएगी। माउस जो है देखिए पहले ऐसे था, अब देखिए तीर जैसा बन गया है, दोनों तरफ तीर है। अब इस पर बटन दबा के जब आप खींचते हैं तो आपकी इमेज क्या हो जाती है, आपकी इमेज हो जाती है छोटी। ठीक, चलिए अब ये आपका इमेज यहाँ पर आ गया है। अब कह रहा है इस पर एनिमेशन लगाओ। एनिमेशन कैसे लगता है इस चीज़ को मैं हटा देता हूँ। यहाँ पर देखिए स्टार वाला जो ऑप्शन दिख रहा है आपको ना, देख रहे हैं एनिमेशन वाला, ये आपका एनिमेशन लगाता है। देख लीजिए फिर से ऑप्शन, ये स्टार टाइप का जो ऑप्शन है ये एनिमेशन लगाता है। ये साइड में आपको दिख जाएगा, इस पर आपको क्लिक करना है तो इस तरीके का बॉक्स खुल जाएगा। फिर आपको इमेज पे क्लिक करना है, ऐड पे जाना है और जिस तरीके का आप ऐड करना चाहें उस तरीके का ऐड आप कर सकते हैं। लेकिन फिर से मैं इमेज पे जाऊंगा और फिर से मैं एक चीज़ ऐड करूंगा ताकि मेरा इमेज एकदम से अलग दिखे। ठीक है, अब ये मैं फिर से इमेज पे क्लिक कर रहा हूँ और इस चीज़ को मैं इस तरीके से, देखिए इमेज एकदम अलग से आ रही है, दिखेगी नहीं? या सर्कल में आप चाहें तो सर्कल में भी आप अपनी इमेज को ले आ सकते हैं। कुछ इस तरीके से आपको एनिमेशन ऐड कर देना है। आगे की तरफ बढ़ रहे हैं, कह रहा है साउंड क्लिप ऑर्गेनाइजेशन से इंसर्ट कराइए, तो ये आप करा लीजिएगा क्योंकि इसमें मैं रिकॉर्डिंग कर रहा हूँ स्क्रीन को, तो मैं साउंड आपको यहाँ से लैपटॉप का सुना नहीं सकता हूँ, इसके लिए माफ़ी। अगले पार्ट की तरफ चलते हैं। अगला पार्ट क्या है, कह रहा है कि भाई दूसरी स्लाइड पे आ जाओ। चलो ठीक है, दूसरी स्लाइड पे आ गए। पहली स्लाइड बनकर तैयार हो गई। दूसरी स्लाइड में क्या कह रहे हैं कि इस चार्ट का उपयोग करके पाई चार्ट का पाई चार्ट आपको इंसर्ट कराना है। इस चार्ट का उपयोग करके हो जाएगा, आसान सा काम है। तो पहले इस चार्ट को हम बना लेते हैं। क्या करेंगे हम, यहाँ पर देखिए इस चीज़ को मैं मिटा देता हूँ या इस ऊपर वाले को मिटा देता हूँ। यहाँ पर इसको थोड़ा सा बड़ा कर लेता हूँ ताकि जगह बन जाए हमारे पास अच्छी खासी।
अब इसको भी मैं मिटा दे रहा हूँ। तो यहाँ पर सबसे पहले हमें टेबल इंसर्ट करानी है, उसके लिए हमको यहाँ पर ऑप्शन मिल जाता है। अब टेबल कैसी होनी है तो उसमें दो हमारी देखिए दो कॉलम है और एक दो तीन चार पाँच रो है। तो यहाँ पर मैं गया, इस पर क्लिक किया और दो मैंने ले लिया कॉलम और पाँच मैंने ले लिया आपकी रो। ठीक है, ये टेबल हमारी इंसर्ट हो गई। थोड़ा सा इसको नीचे खींच दे रहा हूँ। अब इसमें मैं डेटा को भर दूंगा अपने हिसाब से। थोड़ा सा फास्ट फॉरवर्ड कर रहा हूँ वीडियो को। देख रहे हैं ये टेबल हमने बना ली है। अब चलते हैं, क्या कहा था इसने, इसने कहा था पाई चार्ट इंसर्ट करा दीजिए। चलिए पाई चार्ट क्या चीज़ होती है, जो गोले आकार का चार्ट होता है, आपने देखा भी होगा जब बताते हैं बीजेपी को इतने प्रतिशत वोट, कांग्रेस को इतने प्रतिशत वोट और आम आदमी पार्टी को इतने प्रतिशत वोट। पाई चार्ट की खासियत है कि टोटल सौ की बात हो जाती है, पूरे संपूर्ण सौ की बात हो जाती है। यहाँ पर देखिए मैंने इसको सेलेक्ट किया, इंसर्ट पे गए, चार्ट पे गए और यहाँ पर हमें ऑप्शन मिल जा रहा है। देखिए कॉलम लिखा है, इस कॉलम पे जाएंगे, पाई चार्ट पे क्लिक कर देंगे और यहाँ पर हमारा पाई चार्ट बनकर तैयार हो जाएगा। इसको थोड़ा सा छोटा मैं कर ले रहा हूँ ताकि आपको अच्छे से ये दिखे। ठीक है, ये आपका पाई चार्ट बनकर तैयार हो गया। अब इसकी देखते हैं आगे क्या बात कह रहा है। कह रहा है जो चार्ट आपने इंसर्ट कराया है उसका टाइटल टेलीफोन एनालिसिस दे दीजिए। कोई बात नहीं, चलिए देते हैं। इस चार्ट का टाइटल देना है तो यहाँ पर देखिए टाइटल ऑप्शन आपको दिख रहा है, इस पर क्लिक करना है, ये ऑप्शन एक्टिव हो जाएगा। इसमें आपको जो भी लिखना हो, टेलीफोन एनालिसिस मैंने इसका टाइटल दे दिया। ये दूसरा चार्ट हमारा बनकर तैयार हो गया। आगे की तरफ बढ़ रहे हैं, तीसरे हमारे स्लाइड की बात करते हैं। तीसरे स्लाइड में कह रहा है कि ये फॉलोइंग टेक्स्ट, ये जो टेक्स्ट दिया है इसको इंसर्ट कराना है, तो इसको कॉपी कर लिया। अब पहले कॉपी ही कर लेते हैं, यहाँ पर गए, इसको मिटा दिया, ठीक है, सॉरी इसको गए डिलीट कर दिया, फिर इस पर क्लिक किया, इसको बड़ा कर लिया और यहाँ पर गए और वही टेक्स्ट हमने क्या कर दिया, पेस्ट कर दिया। अब क्या चीज़ कह रहे हैं भाई साहब, आइए देखते हैं। कह रहे हैं कि फॉन्ट का स्टाइल टाइम्स न्यू रोमन होना चाहिए। कोई बात नहीं, चलिए करते हैं। तो यहाँ पर देखिए ये जो ऊपर वाला बॉक्स होता है, ये बॉक्स जो है, देखिए मैं मार्क कर रहा हूँ, ये वाला जो बॉक्स है इसकी सहायता से आप इंसर्ट कराते हैं चीज़ों को। तो यहाँ इंसर्ट सॉरी कह रहा हूँ कि यहाँ पे इसकी सहायता से आप फॉन्ट को चेंज करते हैं, आप साइज़ को चेंज करते हैं, या जितने भी तरीके से ये सारी चीज़ें होती हैं वो यहाँ से आप कर सकते हैं। तो चलिए मैं यहाँ पर गया और इसको सेलेक्ट किया टेक्स्ट को और इसमें मैंने दूंगा टाइम्स न्यू रोमन।
टाइम्स न्यू रोमन देखिए आपका आ गया, इस पर क्लिक किया, फॉन्ट का स्टाइल हमने सेट कर दिया। दूसरी चीज़ क्या कह रहे थे ये, दूसरी चीज़ ये कह रहे थे कि आपको जो है फॉन्ट का साइज़ 24 कर देना है। चलिए करते हैं, फॉन्ट का साइज़ 12 है, उठाया हमने और 24 कर दिया और ये देखिए हमारा तैयार हो गया जिस तरीके से इन्होंने कहा था वैसा। इसके बाद आगे की क्या लाइन है देखते हैं। Use the same transitional effect between each slide, her slide पे सेम ट्रांजिशन इफेक्ट लगाना है। तो यहाँ पर हमने देख लिया था ट्रांजिशन इफेक्ट कैसे लगाते हैं। इस स्टार पे आपको क्लिक करना होता है, उसके बाद आपको इमेज पे क्लिक करके कोई भी देखिए यहाँ पर सर्कल हमने लगाया है तो सब में सर्कल ही लगा देते हैं। चलिए यहाँ पर आए और सर्कल यहाँ पर भी हमने लगा दिया, फिर अगले में आए और यहाँ पर भी हम क्या कर देंगे, हम यहाँ पर भी सर्कल आपका लगा देंगे और तीनों में देखिए आपके ट्रांजिशन इफेक्ट लग गए। इसकी पहचान क्या है कि तीनों स्लाइड पे आप देखेंगे तो ये स्टार माउस की साइन दिख रही होगी, ये साइन आपको दिख रही है छोटी सी स्टार और माउस वाली, ये तीनों जितनी स्लाइड पे आप ट्रांजिशन लगाएंगे ये वहाँ पर दिख जाएगा। फिर आखिरी पार्ट की बात करते हैं, कह रहा है play slide show, slide show पे कर, प्ले कर दीजिए। तो इतनी मेहनत हमने की है प्ले करने के लिए, इसको क्लोज कर देते हैं पहले, ठीक है। अब जाते हैं स्लाइड शो पे, स्टार्टिंग से हमको प्ले करना है तो हमने प्ले कर दिया। अब माउस की जब मैं क्लिक करूँगा तो ये अगला काम अपना करेगा। जैसे अभी ये दिख रहा है, क्लिक किया मैंने, देखिए अगला, ठीक है, फिर क्लिक किया, फिर अगले की बारी आ गई, ठीक है, फिर क्लिक किया, अगले की बारी, फिर देख रहे हैं थोड़ा सा तो अच्छा लग ही रहा है। चलिए, और ये हमारी आखिरी स्लाइड आ गई। इसके बाद क्लिक करेंगे तो हम प्रेजेंटेशन को एंड कर दिए हैं और प्रेजेंटेशन हमारी ख़त्म हो जाएगी। तो ये हमारा सवाल था जो लिब्रे ऑफिस इम्प्रेस से रिलेटेड था। बाकी अगर हमारे चैनल को सपोर्ट करना चाहें तो ये क्यू आर कोड और बैंक डिटेल, सॉरी ये सिर्फ क्यू आर कोड आपको दिख रहा है, इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं या डिस्क्रिप्शन में जाएँ तो पहली लिंक जो आपको दिखती है वो हमारे क्यू आर कोड की ही है, वहाँ से आप हमें सपोर्ट कर सकते हैं। और सपोर्ट क्यों करें, क्योंकि आप यूट्यूब पे देख लेंगे जो practical classes दे रहे हैं, शायद ही कोई ऐसा चैनल हो जो इतनी रेगुलर और इस क्वालिटी की practical classes दे रहा हो, वो भी फ्री में। फ्री क्या पेड में भी देख लेंगे, तो ऐसी क्लासेस शायद ही आपको मिले। तो हमारे चैनल को सपोर्ट करना चाहें तो कर सकते हैं, ताकि ऐसी और भी वीडियोस आपके लिए ले आ सकें। इसके लिए कोई मिनिमम अमाउंट हमने नहीं रखा है। बाकी लाइक कमेंट शेयर सब्सक्राइब ये तो आपकी जिम्मेदारी पे छोड़ रहा हूँ, ये तो आपको करना ही करना है। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद।